नमस्कार दोस्तों तो कारियालिय निर्देशक मादिमिक शिक्षा बिकानेर की दोरा जो है वो एक प्रेस नोट जारी किया गया है जिसके अंतरगत कुछ महत्पून बातें जो है वो बताई गई है पहली चीज तो ये कि शनिवार को जो वीकेंड कर्फ्यू है उस दोरान भी जो स्कूल्स हैं उनको जो है वो खोला जाएगा जिसके अंदर पचास परतिशत कर्मिक जो है वो स्कूल के अंदर उपस्तित रहेंगे पचास परतिशत जो कर्मिक हैं वो फिल्ड ड्यूटी देंगे जबकि फिल्ड ड्यूटी की जो रिपोर्ट होगी वो संस्ता परधान को सौंपी जाएगी जिसका जो अवलोकन है वो बीस तारीक को यानि बीस जून को जो है वो उत्सो दिकारियों के द्वारा स्कूल के अंदर निरिक्षन के दौरां जो है वो किया जा सकता है इसके साथ साथ में बात करें तो जो बच्चों के लिए स्कूल है वो अभी जो है बंद रखे जाएंगे बच्चों के स्कूल जो है वो कब तक खुल सकते हैं इसके बारे में हालांकि कोई एक्जेक्ट आइडिया नहीं है लेकिन फिर भी अशोग घहलोजी के द्वारा ये जो है वो प्रेस कॉनफरेंस के अंदर भी क्लियर किया गया था कि जो थर्ड वेव ह उसके अंदर बच्चे भी प्रभावित हो रहे हैं और इसको लेकर सरकार पूरी तरह से आप यह कह सकते हैं कि साफधान है या चिंतित है जिसको लेकर के ये लगता है कि अभी इस तीति को देखकर के ये लगता है कि स्कूल कम से कम 20 जून तक नहीं खोले जाएंगे हो सकता है कि 21 या 22 जून को इस से समंदी जो अपडेट है वो निकल करके सामने आए तब तक जो है वो बच्चों के लिए स्कूल को जो है वो बंद रखा जा सकता है धन्यवाद